माननिय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के नित्रत्तु में भारत का लक्ष है कि साल 2030 तक अपनी उर्जा की जरुरतों का 50 प्रतिशत अक्षय उर्जा स्रोतों से पूरा किया जाए साथ ही सभी के लिए बेहतर और अधिक सस्टेनिबल भविश्य का मॉडल बनाया एक खित्र ऐसा है जो शायद बहुत बड़ा रिवलुशन ला सकता है और काम ये कि बिजली से चलने वाला चूला जिस पर हर प्रकार की रसोई हो सके माननिय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के इसी सपने को साकार कर दिखाया है इंडियन ओईल के अनुसंधान एवं विकास गेंद्र फरीदाबाद ने चार दशक पहले देश में नूतन स्टोव के बाद R&D सेंटर के गोल्डन चुमिली के शुभवसर पर प्रस्तुत है इंडियन ओयल की एक और पेशकाश इंडोर सोलर कुकिंग प्रोड़क्ट सूर्य नूतन सूर्य नूतन थर्मल बैटरी से चलने वाली मल्टी मोडल हीटिंग आधारी तक्नीक है कस्टमाजड थर्मल बैटरी और आप्टिमाजड इंसुलेशन के माध्यम से ये लंबे समय तक खाने पकाने के लिए जरूरी उश्मा को धारन करता है सूरी के चमकने पर ये भोणता है सोलर मोड में तथा कम धूप, बिना धूप वाले और हराम मौसम के समय में ये हाइब्रिड मोड में इलेक्टरिग गरिट के माध्यम से काम करता है इसे चलाना, मेंटिनिंस करना, बनाना और इसे इंस्टॉल करना एकदम सुरक्षित और आसान है इस पर तल कर बनाई जाने वाले पकोडे, ताप से पकाई जाने वाली रोटिया, भून कर बनाई जाने वाली मिठाई और चौक कर बनाई जाने वाली समसी भी आसानी से बनाई जा सकती है इस पर चार व्यक्तियों के परिबार के लिए ब्रेकफास्ट, लंज और डिनर तीनों पकाई जा सकते हैं उपभुकताओं की जरूरत के अनुसार सूर्य नूतन जल्द ही तीन वेरियंट में उपलब्ध होगा L मॉडल इसका इस्तिमाल केवल सोलर टाइम के दोरान किया जा सकता है लंच और डिनर के लिए LD मॉडल और लंच टिनर और ब्रेकफास्ट के लिए LDB मॉडल जो की सूरे के अस्त हो जाने के बाद भी खाना पकाने में सक्षम है इस तरह सूरे नूतन एको फ्रेंडली और यूजर फ्रेंडली प्राड़क्ट है जो आने वाले दिनों में कोकिंग के लिए क्लीन और ग्रीन एनरजी के रूप में उपलब्ध होगा देश की आजादी के अमरित महुत्सव के पावन उपलक्ष पर और वर्ष 2022 के इंडियन ओयल कंपनी के हरित भाविश्य के स्रिजन के विजन को साकार करते हुए अपनी स्वाण जयंती के सबसर पर अनंत संभावनाओं की ये नई खोच सूर्य नूतन देश दुनिया को समर्पित है आत्म निर्भर होते भारत की नई उडान सूर्य नूतन बनेगा किचन की नई पहचान